दसवीं और बारहवीं कक्षा की ऑफलाइन परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर हजारों की तादाद में छात्र रास्ते पर उतर गए। विरोध प्रदर्शन करने के साथ ही स्टार बस पर पथराव कर कांच फोड़ दिए। इस प्रकरण में पुलिस ने हिंदुस्तानी भाऊ सहित अज्ञात छात्रों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। इसके साथ ही पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने छात्रों से अपील की है कि किसी के बहकावे में ना आए। कुछ लोग छात्रों को भड़काने वाले व्यक्ति की रिहाई के लिए दोबारा आंदोलन करने की बात कर रहे हैं। छात्रों को फिर से रास्ते में उतरने को कहा जा रहा है, लेकिन दोबारा रास्ते में उतरकर इस तरह का आंदोलन करने पर भविष्य में दुष्परिणाम देखने को मिलेंगे। पुलिस ने फिलहाल हिंदुस्तानी भाऊ सहित अज्ञात छात्रों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। जल्द ही उसकी गिरफ्तारी भी होगी। सीपी का कहना है कि सीसीटीवी फुटेज के जरिए उग्रता फैलाने वालों की पहचान की जा रही है। दोषियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जो लोग दोबारा छात्रों को उकसाने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें समझना होगा कि अगर दोबारा कानून व्यवस्था बिगड़ी तो ठीक नहीं होगा। उन्होंने छात्र और उनके परिजनों से भी अपील की है कि इस तरह के किसी भी आंदोलन में सहभागी न बने, गैरकानूनी रास्ते पर ना चले। ऐसा करने से आपके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज हो सकता है। यदि किसी के खिलाफ कोई आपराधिक मामला दर्ज होता है तो इसका जिक्र कैरेक्टर और पासपोर्ट वेरिफिकेशन के दौरान किया जाता है। कोविड के दौरान अपने घरों पर रहें, नियमों का पालन करें। आपको विरोध करने का अधिकार है, लेकिन यह नहीं भूलना चाहिए कि वो कानून के दायरे में हो। पालकों को चाहिए कि वो अपने बच्चों को गैरकानूनी आंदोलन में हिस्सा न बनने दे।
ते आरोपी त्यांना करण्यात आलेली आहे. चिथावणी देण्याच्या दृष्टिकोनातून तपास सुरू आहे. यामध्ये आता अटक करायची की नाही याबद्दल निर्णय झालेली नाही. तपासमध्ये उद्भवलेली गोष्टी अनुषंगाने पुढील कारवाई करण्यात यामध्ये unlawful assembly, rioting, damage to public property act आणि कोविड गाईडलाईन्सचे उल्लंघन आणि एपिडेमिक ॲक्ट अशा कलमांतर्गत गुन्हा दाखल कर सध्या मी एवढेच सांगणार की तपास सुरू आहे. तपासमध्ये जे जे गोष्टी निष्पन्न झाल्या त्या अनुषंगाने कायदेशीर कारवाई करण्यात येईल आणि नक्कीच अशा प्रकारचे गुन्हा परत होऊ नये, अशा प्रकारची घटना लहान मुलांकडून परत होऊ नये यासाठी आम्ही काल आवाहन पण त्यांना केले होते. आपले माध्यमांनी परत त्यांना आणि त्यांच्या पालकांना आवाहन करतो की कोणताही असे कृत्य ज्यांच्यामुळे ते मुलांवर गुन्हा दाखल होऊ शकतील अशा कृत्य त्यांच्याकडून होता कामा नये. सगळ्यांनी जबाबदारी बाळगावी आणि प्रशासनाला सहकार्य करावी. परंतु तरी पण अगर जर काही अनुचित प्रकार शहरात घडल्यास तर त्यांना तोंड देण्यासाठी पोलीस यंत्रणा पूर्णपणे सुसज्ज आहे. काही मुलांचे विषय एक्झाम्सविषयी किंवा रिझल्ट मागचे फर्स्ट टर्मचे रिझल्ट सी बी एस सीकडून येत नाही, शेड्यूल टाईम शेड्यूल आले नाही, अशा काही काही संभ्रमची स्थिती मुलांमध्ये झाल्याची समजते आणि मुलांचे म्हणणं आहे की ते ऑफलाईन पूर्ण ऑनलाईन शिक्षण झालेली आहे आणि ऑफलाईन exam करणे त्यांचे त्यांना त्रास होणार. म्हणून त्यांची मागणी असतील. आता या विषयावर काही सोशल मीडियामध्ये चिथावणी इन्सायटिंग व्हिडिओज पोस्ट करण्यात आला होता आणि इथे काही मुलांचे दोनशे अढाईशे मुलांचे काही व्हॉट्सॲप ग्रुप होता. त्यामध्ये सगळे व्हिडिओज सर्क्युलेट झाल्यानंतर आणि तिथून काही आव्हान वगैरे झाल्यानंतर ही जमल्याची दिसते. तर तपासामध्ये पुढील गोष्ट निष्पन्न होईल.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.